36 गड़ को प्राकृतिक चिकित्सा के क्षित्र में जल्द ही बड़ी सौगात मिलने वाली है रजानी राइपूर में एनाइटी के पास 10 सेकड जमीन में योग और निचुरोपैथी के सौग दिस्तरों वाला नया अस्पदाल बनने जा रहा है इसका शिला नियास प्रधान मंतरी नरेद्र मोदी 29 अक्टूबर को करेंगे इसके बाद इसका निर्माण जल्द शुरू हो जाएगा अस्पदाल के बनने के बाद प्रदेश के मरीजों का इलाज प्रकृतिक चिकित्सा पदधती से किया जाएगा जंकारी के मुताबिक यह देश में पहला यूग और निचुरो पैथी अस्पदाल होगा जो की 36 गड़ में तयार होने जा रहा है वही स्वास्त मंतरी श्याम बिहारी जैसवाल ने मामले पर कहा कि आने वाले दिनों में इसका लाब प्रदेश की जनता को मिलेगा एक बड़ी खुश खबरी है कि 29 तारिक एक 36 गड़ के लिए बहुत बड़ा चिकित्सा और प्राकृतिक चिकित्सा के छेत्र में एक बड़ा दिन बनने जा रहा है यह 29 तारिक को माननी प्रधान मंत्री जी 36 गड़ में 120 का योग और नेच्रोपेथी होस्पिटल का और योग और नेच्रोपेथी रिसर्च सेंटर का वर्च्वल सिनालनेस करेंगे और इस कड़ी में भारत का ये पहला भी हम कह सकते हैं क्योंकि तीन राज्यों को ये हेंड़ेट बेट का होस्पिटल और रिसर्च सेंटर मिला हुआ है इसमें आंध्रपरदेश, उडिशा और 36 गड़ हैं तो चुकि हम अपने राज्य को अग्रणी ही मानग चलेंगे भले तीनों राज्य एक साथ हो रहे हैं तो ये 36 गड़ के लिए बहुत बड़ा ये योग नेचरोपेथी और प्राकृतिक चिकित्सा के छेतर में माईली स्टोन होगा और इसके लिए जगा भी विभाग ने च हो जाएगा